नमस्कार, जोहार, स्वागत है आप सभी का sankalpsesiddhi कार्यक्रम में। दोस्तों, इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपकी मुलाकात ऐसी पर्सनालिटीज से करवाते हैं जिन्होंने अपने जीवन में एक संकल्प लिया था। उस संकल्प को पूरा करने के लिए उनके अंदर एक जुनून आया और उन्होंने उस कार्य को सिद्ध किया। आज इसी क्रम में हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं ग्लोबल आइडियाज के फाउंडर डॉक्टर आरिफ हबीब जी से। तो डॉक्टर आरिफ, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में।
नमस्कार, बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे यहाँ बुलाया और मुझे कुछ अगर अपने बारे में बताने का की अपॉर्चुनिटी मिले और बताऊँ तो मैं I be feeling very happy है।
जी जी बिल्कुल, अभी पूरा कार्यक्रम है हमारे पास।
जी हाँ,
आरिफ जी, सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे कि ग्लोबल आइडियाज का क्या कंसेप्ट है और ये किस प्रकार से लोगों को सर्व कर रहा है।
मैं आपसे मेरी इच्छा है कि मैं पहले दो लाइन बोलूं जो कल मैंने वाइब्रेंट गुजरात में मोदी जी को बोलते सुना है, जिन्होंने कहा कि जितने बड़े तुम्हारे सपने होंगे उतने बड़े तुम्हारे संकल्प होंगे, और तुम संकल्प पे फोकस करो, सिद्धि तुम्हारे पास अपने आप आएगी।
हाँ जी। हम्म।
फिर उन्होंने कहा कि जितने बड़े आपके सपने होंगे उतने बड़े हमारे आपके प्रधानमंत्री के संकल्प होंगे। तो ये बात कहीं ना कहीं मेरे मन में सुनी मैंने परसों, लेकिन कहीं ना कहीं मेरे मन में ये बात दो तीन साल से आई। शॉर्ट में अगर बताऊं तो मैं कोविड में वर्चुअली लाइफ डेथ की सिचुएशन में वेंटिलेटर पे था। एक कॉर्पोरेट करियर जहाँ पे तीन से चार करोड़ की सैलरी थी हमारी, उसको मैंने उस संकल्प को लिया। मैंने उस डेथ बेड पे जब मैं उठ रहा था और तेईस में से सिर्फ इक्कीस लोग मरे, मारे गए, दो मैं उठा। मैंने कहा जीवन का एक औचित्य होना चाहिए, हम जीवन ऐसे जी के आज मर के चले जाते। तो मैंने तब एक संकल्प उठाया कि मैं कम से एक हज़ार भारतीयों को एक बिलियन डॉलर के एक्सपोर्ट को कैसे बना सकता हूँ ताकि मेरी हाफ ट्रिलियन की इकॉनमी में मेरी थोड़ी सी मदद हो इसको दो ट्रिलियन बनाने के लिए। प्रधानमंत्री पाँच ट्रिलियन की इकॉनमी बनाना चाहते हैं, इसमें एक्सपोर्ट की टू बिलियन है।
बहुत खूबसूरत सोच है आपकी।
तो ये, ये सोच है हमारी।
हम्म।
और ग्लोबल आइडियाज़ एक एक्सपोर्ट कंसल्टेंसी नहीं है, जबकि आपको लगेगा कि ये एक्सपोर्ट कंसल्टेंसी, ये ग्लोबल बिजनेस एक कंसल्टेंसी है जहाँ पे हम दो काम करते हैं। एक नॉलेज startup, हम दुनिया भर से नॉलेज लाते हैं कि क्या ग्लोबली जर्मनी में, दुबई में, सऊदी में वो भारत से क्या चाहते हैं। और मुझे बहुत, आपको सुन के ताज्जुब होगा, ये रिसर्च डॉक्यूमेंटेड है, मैंने तीन किताब लिखी है, भारत एक ब्रांड। वो भारत से क्या चाहते हैं इस, इसके अंदर है। मैंने एन झा और उस, इसी का एक इंग्लिश ट्रांसलेशन है India, Indian wellness is a brand. वो इंडियन वेलनेस से क्या चाहते हैं वो हमारे लोगों को अभी भी नहीं मालूम। तो एक गैप है, इस गैप को हम भरते हैं, इसका नाम कहते हैं नॉलेज startup.
हम्म।
तो ये मेरे startup का एक हिस्सा है, या सिर्फ एजुकेशन, कोचिंग या अंत। दूसरा पार्ट है जिसको हम कहते हैं प्रोडक्ट startup, जहां हमने अलग-अलग प्रोडक्ट को पेटेंट किया हुआ है और उसको हम स्टार्ट से एंड तक, एक startup को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक गाइड करते हैं as a mentor for two years, two and half years. तो मेरा काम अगर आप एक लाइन में सुनना चाहें तो global ideas is basically a mentor to launch your domestic business to export, और टू भारत, हमारे प्रधानमंत्री का जो मेक इन इंडिया का सपना है उसमें एक छोटे सा कदम है।
बहुत खूबसूरत आरिफ जी। तो अगर हम देखें ग्लोबल आइडियाज़ का एक ये कंसेप्ट है कि एक आपका नॉलेज का जा रहा है ब्रांच और एक आपका प्रोडक्ट का ब्रांच जा रहा है। नॉलेज के माध्यम से आप स्टार्टअप्स को गाइड कर रहे हैं और प्रोडक्ट आपके जो पेटेंटेड आइडियाज़ हैं वो आपके प्रोडक्ट हो गए हैं, जिसके माध्यम से आप स्टार्टअप्स को और इनकरेज कर रहे हैं और और बिल्ड कर रहे हैं उन पेटेंटेड आइडियाज़ के हेल्प से।
जी, और ये इनके दोनों की अलग टीम है, अलग टारगेट मार्केट है। नॉलेज हम क्लास टेन से नीचे के बच्चों को ले जाते हैं।
तो क्या ये गवर्नमेंट की तरफ से आप ऑफिशियली ये काम कर रहे हैं? क्या आप नॉमिनेटेड मेंटोर हैं, समथिंग लाइक this?
इसमें समय लगा, मैंने इसको अपने इनिशिएटिव से स्टार्ट किया, अपने पैसे लगाए, दो साल काफ़ी स्ट्रगल रहा।
हम्म हम्म
लोगों ने कई बार विश्वास नहीं किया कि अरे यार तुम ये कह रहे हो कि भारत का आयुर्वेदा इतना फेमस है जर्मनी में, और अगर ऐसा होता तो ये मल्टीनेशनल कंपनी क्या बेवकूफ़ हैं कि इंडिया से आयुर्वेदा नहीं भेजती। समय लगा, लेकिन फिर धीरे धीरे लोगों ने विश्वास किया। जी ट्वेंटी एक टर्निंग पॉइंट था जहां मुझे नॉमिनेट किया गया एज ए शेरपा।
हम्म
अब आपको मैं बता दूँ शेरपा क्या होता है।
हम्म शेरपा क्या होता है?
शेरपा हमारे प्रधानमंत्री और अमिताभ कांत जी जो प्लानिंग कमीशन के चेयरमैन हैं, उन्होंने ये नाम दिया, एक इंडियन नाम मेंटोरशिप को, इंटरनेशनल बिजनेस के मेंटोरशिप का एक नाम दिया।
हम्म
जैसे एक गरेड़िया शेफर्ड अपने शिप्स को गाइड करता है, एक सही डायरेक्शन में ले जाता है, क्योंकि शिप्स तो चलना जानती हैं लेकिन कोई डायरेक्शन चाहिए होता है, उनको साथ लगने वाले को शेरपा कहते हैं।
हम्म
तो ये शेरपा ही अब मेंटोर्स हैं। और अब प्रधानमंत्री ने पहला शेरपा बनाया अमिताभ कांत जी को, उन्होंने जी ट्वेंटी में एक सहमति बनाई और दिखाया कि एक अच्छा मेंटोर कैसे लोगों के आइडियाज़ को मिला सकता है। कहीं ना कहीं ग्लोबल आइडियाज़ इसी तरह की एक चीज़ है।
तो आप भी सरकार की तरफ से एक नॉमिनेटेड शेरपा हैं।
एक नॉमिनेटेड शेरपा हैं जिनको शेरपाओं का काम है और शेरपा बनाना, और शेरपा बनाना, क्योंकि संकट यह है कि एक्सपोर्ट startup करने वाले तो बहुत लोग हैं।
ओके ओके। हम्म
मैं एक्सपोर्ट कंसल्टेंट हूँ, मैं आपने स्टार्ट कर दिया, लेकिन उनको गाइडेंस देने वाला जब वो नीचे जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, किस कंट्री में कैसे जा सकते हैं, क्योंकि आप और किस क्या क्या स्टेप्स लेने चाहिए, जिसको मैं एक फिफ्टीन से मॉडल कहता हूँ, यहाँ तो प्रेजेंट नहीं कर सकता मैं इसको, तो इसकी कमी है। तो शेरपाओं की कमी है, मेंटोर की कमी है, उस कमी को हम दूर करें।
आरिफ जी, कैसे, कब और कैसे इस चीज़ की शुरुआत हुई? कब आपको लगा कि ऐसी कोई प्रॉब्लम प्रेवलेंट है जिसके लिए आपको इस प्रकार का किसी startup को शुरू करने की ज़रूरत है?
देखिए, लगा तो बहुत पहले से था जब प्रधानमंत्री ने कहा make in India for the world, हाँ local for vocal for local, ये बातें तो आ रही थी कान में। और जब मैं मार्केट में बावन कंट्रीज़ में मैंने काम किया, मेरा बैकग्राउंड कॉरपोरेट है, मेरा बैकग्राउंड बिजनेस नहीं है। मैंने आईटीसी लिमिट पे बहुत लंबा काम किया अलग अलग डिविजन्स में, मैरिको में काम किया, लंदन डेयरी में किया, इमामी लिमिटेड में किया, एक्सपोर्ट भी हैंडल किया सिक्सटी टू कंट्रीज़ में।
तो कॉर्पोरेट बिजनेस से उठकर इधर आना कैसे पॉसिबल हुआ?
2021 अप्रैल में कोविड और मैं वेंटिलेटर पे था, बहुत कम चांस था। डॉक्टर्स ने कहा कि भाई अपना आप आखिरी सपना लिख दीजिए। मैंने कहा नहीं, अगर मैं जीवित बच गया तो मैं एक संकल्प के साथ जीऊँगा। I will live with a purpose, I will not live a life which is not driven by a purpose. और उस पर्पस में मुझे कहीं लगा कि मैंने मैंने सबसे ज़्यादा क्या सीखा लाइफ में, ये कंट्रीज़ में घूम के जाना कि लोग इंडिया से क्या चाहते हैं। अच्छा, ये चीज़ मुझे डिस्टर्ब कर रही थी कि वो चाहते हैं आयुर्वेद, हम भेज रहे हैं केमिकल प्रोडक्ट्स, वो चाहते हैं हमसे कि मखाना, लीची, हमारे ऑर्गेनिक जो इमेज, एक इमेज है इंडिया की, यहाँ पे आपको चीज़ें प्योर मिलेंगी, वेलनेस मिलेगा, सुख मिलेगा, रियल हैप्पीनेस मिलेगा, आपको योग मिलेगा, लेकिन हम उसका एक परसेंट भी ट्रांसलेट नहीं कर रहे।
हम्म हम्म।
तो ये तंग तो मुझे कर रहा था, लेकिन उस वक्त मैंने ये पर्पस बनाया कि इसको लोगों को सिखाऊंगा। और आज मैं खुशी हूँ कि इतने फाइट के बाद आज कम से कम 21 लोग मेरे साथ जुड़े हैं और कम से कम 4000 स्टूडेंट्स नॉलेज ले रहे हैं और एक्चुअल प्रोडक्ट startup में 21 लोग जुड़े हैं।
आरिफ जी, कब और कैसे इसकी शुरुआत हुई ये अभी आपने बताया। अभी इससे पहले आपने कहा था कि आप डेथ बेड पे थे कोरोना काल के समय में, तो आपने प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन कब करी? कब आपको लगा कि ऐसी किसी प्रॉब्लम कोई प्रिवलेंट है जिसका सोल्यूशन आपको लाने की जरूरत है?
देखिए, एक, एक समय तो नहीं होता है, मैंने ढाई महीने वेंटिलेटर में बिताया और ये समय मैं कभी लगा कि नहीं ये नहीं करूँगा, फिर लगा करूँगा, लेकिन जिस तरह से वो बढ़ रहा था, बढ़ते बढ़ते संकल्प जो है स्ट्रांग होता गया कि पर्पस स्ट्रांग, और मैं उठा और इस पर लग गया।
डेथ बेड पर ही आपका संकल्प स्ट्रांग होते चला गया। ओके।
बहुत फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स आई, सैलरी बंद हो गई, घर में कई बार पैसे नहीं होते थे।
प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन आपने कैसे करी?
देखिए, प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन तो जैसे मैंने कहा कि मैं मार्केट जब घूम रहा था वर्ल्ड में, तो अगर मैं आपको एक सेंटेंस में समझाऊं कि वर्ल्ड इंडिया को से क्या चाहती है and what we are giving to them and what they want, there is a difference.
हम्म।
There is a need gap. There was a need, there is a, there is a need gap in terms of what they want. They need wellness. They want Ayurveda. There is a, I met a lady in Germany who learned Sanskrit. Arab world में मैंने 11 योगा के नए टीवी स्टेशन देखे हैं दो साल में, योग के टीवी स्टेशन। तो ये गैप अभी इंडिया में इसकी पूरी नॉलेज नहीं, हम बड़ा डोमेस्टिक फोकस्ड हैं। सो कैसे, how do I unlock the potential of a domestic business for a great global business. तो नहीं, मैं मुझे एक लाइन ख़त्म कर दे।
आपके startup का इनोवेशन, हाँ जी, हाँ जी, बताइए, बताइए।
तो ये बात मेरी अंदर में थी, वो डेथ बेड पे ट्रिगर कर गई और ट्रिगर करी और फिर मैंने स्टार्ट किया उसको।
ओके। आपके startup का इनोवेशन या यूनिकनेस क्या है जो आपको बाकी सबसे एक अलग हट के स्टैंड, यूनिक स्टैंड प्रोवाइड कर रहा है?
इंडिया में आपको बहुत सारे एक्सपोर्ट कंसल्टेंट मिल जाएंगे, वो आपको बताएंगे कि आपने ये प्रोडक्ट बनाया, इसके बायर आपको कैसे मिलेंगे, कहाँ जाएंगे, क्या शिपमेंट उठाएंगे।
हम्म, हम्म।
आपको ये बताने वाला नहीं मिलेगा कि इस कंट्री में ये डिमांड है इंडिया से। मैंने एक रिसर्च की जहाँ पे अलग-अलग कंट्री में आयुर्वेद को लेकर क्या, अ, क्या इमेज है। तो ये गैप जो है, यही मेरा मेन औचित्य है, पर्पस के लोगों को ये बताएं। प्लस मेक इन इंडिया के बारे में कुछ लोगों की डाउट्स हैं माइंड में, उसका मैं एक एम्बेसडर बना हुआ हूँ कि मेक इन इंडिया के बताऊँ कि यहाँ जो प्रोडक्ट हम बना रहे हैं वो अमेरिका में बने प्रोडक्ट या जर्मनी से बने प्रोडक्ट कहीं कम नहीं,
मतलब बहुत सारे ऐसे ग्लोबल आइडियाज हैं स्टार्टअप्स को लेकर जिसको आपने पेटेंट कर रखा है और जो ग्लोबली अगर एक startup के फॉर्म में क्रिएट किया जाए तो काफी अच्छा रिजल्ट आ सकता है।
जिसको हम कहते हैं मोनेटाइजिंग ऑफ आइडियाज़।
हम्म,
तो ऐसे करीब 20 से 25 आइडियाज़ मैंने पेटेंट किए हुए हैं और एक एक करके लोगों को उसको कन्विंस करके उसको मोनेटाइजिंग कर रहे हैं ताकि उसे एक धन बनाया जा सके।
हम्म। ग्लोबल आइडियाज।
हाँ, और एक अंदर मैं फिर बता रहा हूँ कि जैसे मैंने एक बहुत सुंदर लीची का एक, एक केक बनाया, ठीक है, और आप उसको अब जाके सेल कर रहे हैं, बजाय उसके कि हम उस कंट्री में जाके पता करें कि लीची किस फॉर्म में वो चाहते हैं। इसलिए हमने लीची का एक प्योर जूस बनाया यहाँ पे, जो केम्प्टी जूसेस वाले हैं उनके साथ में टाइप करके। सो उनसे पूछ के जो आप करना चाहते हैं ग्लोबल बिजनेस में, वो ग्लोबल आइडियाज़ का एक औचित्य है कि आप जो करें वो प्रतिबिंब हो उस चीज़ का जो लोग आपसे चाहते हैं। तो भारत को लोग कैसे देखते हैं, ये किताब मैं फिर दिखा रहा हूँ, इसलिए ये, ये आंसर।
आरिफ जी, एक कॉर्पोरेट कंपनी में होने के बावजूद भी आपने startup की ओर कदम मोड़ा, ये कब और कैसे आपको ये ख्याल आया?
कॉर्पोरेट होना एक बहुत ही सेफ जोन में होना है,
हम्म।
startup एक रिस्की गेम है। जैसे मैंने कहा कि मुझे अपने जीवन में एक संकल्प की कमी महसूस हो रही थी और इस संकल्प की कमी को दूर करने के लिए मैंने शिफ्ट किया।
आपके इनिशियल स्ट्रगल्स क्या रहे थे? कभी आपको क्या ऐसा भी महसूस हुआ कि startup वर्ल्ड को छोड़कर और वापस कॉर्पोरेट की तरफ चले जाएं?
बिल्कुल ऐसा कई बार लगा। संकल्प ही वो चीज़ थी जो मुझे परेशानियों के बावजूद भी इसमें उठाती थी। पैसे मेरे अपने थे, बूटस्ट्रैप, मैंने फंडिंग नहीं की। आज मुझे गवर्नमेंट से बहुत सहायता मिल रही है और सबसे ज़्यादा सहायता मुझे ये मिल रही है कि मैं आईआईटी दिल्ली, आईआईएम बैंगलोर, अच्छे अच्छे संस्थानों के प्रोफेसर से मुझे मिल के अपने आइडियाज़ को फर्दर डेवलप करने का आइडियाज़ मुझे मुझे फंडिंग भी मिली है थोड़ी सी गवर्नमेंट की तरफ से, लेकिन पहले दो साल फाइनेंशियली बहुत बड़ा क्राइसिस रहा और लोग मेरी बात का विश्वास भी नहीं करते थे। आज विश्वास कर रहे हैं।
इस पूरी जर्नी के दौरान कब आपको लगा कि फाइनली अब आपको सक्सेस मिल सकती है या मिल रही है?
अगर आप सच पूछे तो लास्ट ईयर सितंबर, जब ये जी ट्वेंटी का बहुत बड़ा एक फेस सिनारियो ये था कि लोग धीरे धीरे समझने लगे कि India is a leader of global south, और प्रधानमंत्री जब ये वॉइस उठाया तो जब मैं लोग से जा रहा था तो वो एक्सपोर्ट के बारे में अलग सोच रहे थे।
मतलब क्या सिनेरियो था वो?
आप एक सिंपल डेटा माने, ज़्यादातर इंडियन कंपनीज का एक्सपोर्ट सिर्फ तीन से चार परसेंट है उनके बिजनेस का, जबकि ये मल्टीनेशनल अमेरिका में उनकी नब्बे परसेंट सेल एक्सपोर्ट की होती। तो मेरा ये कहना है कि हम क्यों नहीं ऐसा पलटें कि हम भी एटलीस्ट पचास प्रतिशत हैं। अब ये सुन रहे हैं लोग, पहले नहीं सुन रहे थे।
आरिफ जी, अ, हम जान रहे हैं फिलहाल कि आप खुद एक शेरपा हैं, एक मेंटोर हैं जो अ, इंडिया लेवल पे लोगों को स्टार्टअप्स को लेकर गाइड कर रहे हैं। हम जानना चाहेंगे कि आपके मेंटोर्स कौन-कौन रहे और किन्होंने आपकी मदद की?
ये बहुत अच्छा सवाल पूछा, क्योंकि एक शेरपा एक शेरपा से ही बनता है, एक मेंटोर। तो मैं तीन लोगों का नाम लूँगा। एक तो मैं प्रधानमंत्री का खुद नाम लूँगा इनविजिबली, क्योंकि मैं उनसे जब मिला हूँ तो एक लार्ज कम्युनिटी में देखा है उनको, तो उनकी बातों ने मुझे इंस्पायर किया। तो एक तरह का इनविजिबल मेंटोर मेरे प्रधानमंत्री खुद हैं। सेकंड शेरपा मेरे एक संजीव शिवेश मेरे दोस्त हैं, वो आईएएस हैं, वो रिटायर करके उन्होंने एक थिंक startup खोला।
हम्म, हम्म।
उन्होंने मुझे काफ़ी अपॉर्चुनिटी दी लोगों से मिलने की, बड़ी बड़ी इंडस्ट्री से इंट्रोड्यूस करने की, और मुझे सो वो और शिवानी सिंह, वो दोनों आईएएस से दोनों अब एक startup चला रहे हैं और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नीति आयोग के अंडर में चला रहे हैं। तो उन्होंने मुझे नीति आयोग से जोड़ा, पास लगाया, तो ये संजीव शिवेश का मैं नाम लूँगा। और तीसरा एक हमारे जो बहुत डॉक्टर ए एन झा, जो अभी बी I T Mesra के डायरेक्टर हैं, उन्होंने मुझे बहुत इंस्पायर किया कि जब जब मैं डाउन फील करता था, उन्होंने कहा कि जीवन में अगर संकल्प है तो सिद्धि तुमको एक दिन ज़रूर मिलेगी। सिद्धि पे फोकस मत करो, संकल्प पे फोकस करो।
आरिफ जी, भारत की जो विश्व गुरु बनने की इच्छा है उसमें ग्लोबल आइडियाज का किस तरह से रोल प्ले हो पा रहा है?
बहुत बहुत बड़ा रोल है। हमारी जो जो पैराडाइम शिफ्ट है ना, अगर हम इंग्लिश में बोले the paradigm shift of India being a receiver from and from receiver to becoming a giver, ये पैराडाइम शिफ्ट हो चुका है।
हम्म, hmm,
अब किस स्पीड से हम इस गिवर को की जिस स्थिति को बढ़ा सकते हैं, ये अब हम पे डिपेंड करता है।
हम्म,
तो मुझे शेरपास मेंटोर्स क्या मैं कहूँगा, आप भी एक विश्वगुरु की पार्ट हैं, आप भी एक शिक्षक हैं, यहाँ बैठे और लोग सुनने वाले दर्शक हर इसमें एक बूंद डालें, क्योंकि आज लोग इंडिया को सुनना चाहते हैं कि क्या बात है कि इंडिया में हैप्पीनेस इतनी हाई है, वेलनेस इतनी हाई है।
मतलब शेरपाज या मेंटोर्स पे।
आज भी हमारा पैरेलल मेडिसिन सिस्टम खड़ा है। अमेरिका में अपोथेकरी बहुत पहले ख़त्म हो गई, आज हम आयुर्वेद हमने आज भी। तो विश्व गुरु में बनने का मेरा कंट्रीब्यूशन एक यही है कि मैं एक बात कहता हूँ कि हमारे जो चार वेद हैं, सामवेद, ऋग्वेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, इसको मैंने पढ़ा है, मैंने संस्कृत सीखी उसके लिए, और इसके अंदर वो ज्ञान है, वो प्रोडक्ट्स हैं, वो चीज़ें हैं, जो सर्विसेज, आइडियाज़ सारे जो लोग दुनिया में इसकी वैल्यू करते हैं उसको हम मोनेटाइज करें। ये वर्थ अपने आप में 500 बिलियन डॉलर की इंडस्ट्री है।
आरिफ जी, फिलहाल में आप कितने लोगों को मेंटोरशिप दे रहे हैं और आपका ये startup किन किन जगहों पे ऑपरेंट है?
देखिए, मैंने स्टार्ट तो किया था वेबिनार करके, जहाँ पे कई लोग आते थे पाँच सौ रुपये, चार सौ रुपये दे के, वो वो इफेक्टिव नहीं हो रहा था। आज मैं कई संस्थानों से, स्कूल से जुड़ा हूँ, डीपीएस और कई स्कूल से, कॉलेजेस से, वहाँ जाता हूँ तो मैं आज के दिन कहने को तो मैंने एड्रेस बहुत किया, लेकिन करीब 2000 स्टूडेंट डायरेक्टली जुड़े हुए हैं, उनमें से एक तो बाहर भी खड़े हैं अभी, तो उन्होंने अपने अपने लेवल पे हमसे सीखा है, लेकिन वहाँ वो नॉलेज के लेवल पे उनको छोड़ा है, अभी उन्होंने startup स्टार्ट नहीं किया है। 21 लोग ऐसे हैं जो मेरे साथ रोज़ काम कर रहे हैं आज के दिन, और मैं उम्मीद करूँगा 21 से जो मैं हज़ार ले आने का सपना है, I hope कि ये इस इंटरव्यू के बाद वो 21 से 50 हो, 50 से 100 हो।
आरिफ जी, फाइव यूनिक आइडियाज जिस पे आपने काम किया अपने startup के लिए और उसमें से कुछ आइडियाज जिसमें आप पास हुए, कुछ आइडियाज जिसमें आप फेल हुए।
मैं सबसे बड़ी बात बताऊं कि मैंने ए, एक पांच आइडियाज़ पूछा तो आपको थोड़ा सा समय देना पड़ेगा मुझे इसमें, मतलब मैं क्विकली फिनिश करूँगा। अरब वर्ल्ड एक बहुत बड़ा मार्केट इंडिया का, इंडिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्ट दुबई होती है, और सऊदी अरेबिया दुबई मिला के इंडिया का नंबर वन इम्पोर्ट है।
हम्म
वहाँ एक चीज़ मैंने देखा जो इंडिया में भी मैंने नहीं सुना, बीइंग कि एक सारे प्रोडक्ट के साथ एक हिंद और हिंदू जुड़ा था।
हम्म
रूज अल हिंद मतलब चावल फ्रॉम इंडिया, जोज अल हिंद मतलब कोकोनट ऑयल फ्रॉम इंडिया।
हम्म
अब कोकोनट ऑयल के ऊपर आयुर्वेद में इतना कुछ लिखा हुआ है, वो वहाँ कह रहे हैं कि भाई जोज अल हिंद अगर श्रीलंका से आता तो हमको नहीं चाहिए कोकोनट ऑयल, और पता चला कि 90 परसेंट कोकोनट ऑयल मलेशिया से आ रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा आइडिया था कि हम हिंद को, जिसे फिर मैं उठाऊंगा भारत एक ब्रांड, जोजल हिंद, रोजल हिंद, ऊदल हिंद। ऊद मतलब जो अगरबत्ती हम जिसको धूप कहते हैं ना पूजा के समय और मज़ार पे जब चलाते हैं, उसमें लिखा है कि सत्तर डिजीजेस का ये प्योर है।
हम्म
लेकिन अगर वो हिंद, अरे हिंदू धरती से आए, लेकिन वो जा कहाँ से रही है? चाइना से। आपको ताज्जुब होगा, मैं इसलिए इसको एम्फेसाइज कर रहा हूँ कि हमारे सबसे बड़े जो मैन्युफैक्चरर हैं अगरबत्ती के, वो भी चाइना में बना रहे हैं।
हम्म आपके कुछ आइडियाज जिन पे हम डिस्कस कर सके कि कुछ आइडियाज जिस जिन्होंने सक्सेस देखा, कुछ आइडियाज जिन्होंने फेलियर देखा।
नहीं, मैं इसको बस ख़त्म कर लूँ, आपने पांच आइडिया, हाँ नहीं नहीं पांच को ख़त्म कर दूँ तो एक एक तो हिंद का आइडिया है, दूसरा आइडिया हमारा है कि आयुर्वेद को हम कैसे प्रमोट कर सकते हैं।
हाँ जी, हाँ जी। हम्म
थर्ड के ऑर्गेनिक और प्रोडक्ट्स पे एक बहुत बड़ा मार्केट है ग्लोबली, और इंडिया को वो लोग जानते हैं, समझते हैं कि यहाँ पे जेन्युइनली ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स मिलेंगे। स्ट्रगल है इसके अंदर बहुत सारा, जो सर्टिफिकेशंस का इंडिया में बहुत प्रॉब्लम है कि प्रोडक्ट्स को सर्टिफाइड नहीं किया जा रहा है। और पांचवा आइडिया है कि हम अपने वेलनेस पे लेक्चर्स, योग, इसके इसके ऊपर जो बोलने वाले लोग हैं, तो अब मैंने एक रिसर्च किया था कि एक ब्रिटिश बंदा वेलनेस के बारे में बात करता है और जब एक इंडियन बंदा वेलनेस की बात करता है तो लोग इंडियन बंदे को सुनना चाहते हैं वेलनेस में। पांचवा आइडिया है। तो ये मैंने आपके पाँच आइडिया पूरे।
कुछ आपके पांचों सक्सीड हुए या कुछ पे आपने फेलियर्स फेस करा, कुछ पे आपने सक्सेस फेस किया?
अच्छा, इन मैंने ऑर्गेनिक पे बहुत बड़ी फेलियर किया।
स्पेसिफिसिटी क्या थी उस आइडिया की?
स्पेसिफिसिटी ये थी कि टेस्ट्स पास नहीं करते हैं। हम ऑर्गेनिक बनाने की कोशिश करते हैं, जब हम अंतर्राष्ट्रीय स्टैंडर्ड पे जाते हैं टेस्ट के लिए तो फेल कर जाते हैं। तो इसमें काफ़ी फाइनेंशियल लॉसेस भी हुए और मेरे साथ जो गाइडेंस में चल रहे थे उनको प्रॉब्लम्स आई। आयुर्वेद वाले उसमें मेरा एक बहुत बड़ा फेलियर आया कि उसमें टेस्ट में कई मेटल्स आ जा रहे थे। फिर हमने वापस ऋग ऋग्वेद और अथर्ववेद को पढ़ा तो उसमें मेटल्स कहीं नहीं है, उसमें प्लांट्स हैं, मेटल्स डाले जाते हैं शॉर्टकट के लिए। तो ये टेक्निकली सैवी नहीं होने के कारण मुझे ये दो जगह फेलियर देखनी पड़ी।
आरिफ जी, फिलहाल में आप जिन स्टार्टअप्स को गाइड कर रहे हैं या मेंटोरशिप दे रहे हैं, उनके साथ आपके किस प्रकार के स्ट्रगल्स रहते हैं, हम आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए, मैं सबसे बड़ा स्ट्रगल है अवेकनिंग का। जिस दिन बंदा जाग गया ना, वो जाग गया, लेकिन जागने के संकल्प से लेकर उस, उस, उस सोते से जगाने का जो है, ये एक प्रोसेस है। मेरा काम यही है उनको सीखे।
एग्जैक्टली क्या चैलेंजेस आप फेस करते हैं उनके साइड से?
उनके साथ चैलेंजेस ये है कि उनकी वो एक जिसको मैं कहता हूँ फाउंडर्स माइंडसेट, या उसको कह लें कि मैन्युफैक्चरिंग माइंडसेट।
हम्म
मैं ये बनाता हूँ और ये ऑर्गेनिक मसाला बनाता हूँ, ये बहुत अच्छा है और मैं इसमें कोई चेंज नहीं चाहता हूँ। तो इस माइंडसेट को बदलना सबसे बड़ा मेरे लिए टफ चीज़ है कि भाई ये चीज़ चाहिए उनको, आप इसमें ये चेंजेस लाइए, आप उनको आयुर्वेद से मिलाव चाहिए, हम मसालों में आयुर्वेद डालें, मसाले हमारी दवाएँ हैं।
हम्म
अवर स्पाइसेस यूरोप में एपोथेकरी में लिखा है, फिर मैंने वो रोमन पढ़ के लिखा है कि Indian spices are medicine, they are not for just cooking. तो इसको समझने में उनको लगता है अरे ऐसा होता तो फिर तो बड़े बड़े मल्टीनेशनल बेचते। तो ये
मैक्सिमम स्टार्टअप्स अक्सर फेल हो जाते हैं, तो क्या कारण आपको लगता है स्टार्टअप्स के फेलियर के पीछे का, और आपने अपने startup को फेलियर से बचाने के लिए क्या-क्या कदम उठाए?
सबसे बड़ी बात है कि एक startup कभी भी फिक्स नहीं हो सकता, उसको कंटिन्यूसली अडेप्ट और ट्रांसफॉर्म करते रहना पड़ता है ग्लोबल रियलिटीज़ से और इंडियन रियलिटीज़ से। नन अडेप्टेशन और एक फिक्स माइंड से, जिसको मैं फिर कहता हूँ कि जिसको फाउंडर्स बायस कहते हैं, हम बायस्ड होते हैं अपनी चीज़ की तरफ कि नहीं ये सही है।
और हम, मेरे में भी आया ये, मैंने अपने को बदला और मैं अपने जिसको मेंटरशिप देखता हूँ उनमें ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है कि दे आर हाईली बायस्ड, क्योंकि उन्होंने क्रिएट किया ना।
हम्म।
जैसे एक बच्चा होता तो बच्चा बुरा भी होता तो बोलेगा नहीं बच्चा ये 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 प्रॉब्लम रिफाइनमेंट की ज़रूरत थी और ये आज के दिन मेंटोर्स के लिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम है और ये हम सॉल्व करें तो ग्लोबल आइडियाज़ के लिए एक अलग हम स्थान बना पाएंगे।
तो उसको रिफाइनमेंट की ज़रूरत होती है जिसके लिए आपकी टारगेट ऑडियंस या टारगेट क्लाइंट्स कौन-कौन से रहते हैं जिनके ऊपर आपका मुख्य रूप से फोकस रहता है?
फिर मैं जोड़ दूंगा कि नॉलेज startup में हम बच्चों को पढ़ाते हैं क्लास टेन से कम, कैच देम यंग, उनको हम नॉलेज तक रोक देते हैं, उनको दो तीन साल देते हैं सोचने के लिए।
हम्म, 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 ओके।
और दूसरे जो रेडी हैं लॉन्च करने के, जिसको हम प्रोडक्ट startup कहते हैं, जो अभी आज या तो डोमेस्टिक बिजनेस कर रहे हैं या उनकी they want to start a global startup. ये
मतलब स्टार्टअप्स में आप उन लोगों को भी सपोर्ट करते हैं जो कि अंडर ग्रेजुएट्स हैं।
जी, और इसके लिए मैं बी एन आई जाता हूँ, फेडरेशन चैम्बर कॉमर्स जाता हूँ और एड्रेस करता हूँ। फिर जो इच्छा जिनकी होती है वो मेरे पास आते हैं।
startup में स्किल्स और मेंटल स्ट्रेंथ दोनों का क्या रोल प्ले होता है और आपने अपने startup में स्किल्स और मेंटल स्ट्रेंथ दोनों का समावेश किस प्रकार से बैठा के रखा?
ये बहुत अच्छा सवाल पूछा आपने कि startup एक हाईली रिस्की और येट वेरी प्रोडक्टिव गेम है। Eighty percent is mindset, twenty percent is your technical skill. लोग सोचते हैं कि एट्टी परसेंट टेक्निकल स्किल से हम एक रोबो बना देंगे और सक्सीड कर जाएंगे। नहीं, आपका जो माइंडसेट है ना, माइंडसेट सिर्फ आपके मेंटल स्ट्रेंथ की नहीं है कि आप जब आप, आप नीचे जा रहे हैं ऊपर जा रहे हैं क्या है, आप कैसे मार्केट को रीड करते हैं। कहते हैं ना, आइडिया का जो हिंदी ट्रांसलेशन है, आप गूगल में देखेंगे तो विचार, विचार नहीं है, वो एक अंतर, अंतर आत्मा के अंदर घुस के पता करना है कि आपको क्या चाहिए उसमें।
आरिफ जी, अ, बहुत बिजनेसेस हैं, किसी भी बिजनेस को चलाने के लिए पैसों की ज़रूरत होती है, तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि आपके बिजनेस को चलाने के लिए आपका रेवेन्यू जनरेशन मॉडल कौन-कौन सा होता है?
मेरा रेवेन्यू जनरेशन का सबसे बड़ा मॉडल है जो मैं जहाँ के इंस्टीट्यूशन से बोलता हूँ वो मुझे दस हज़ार से लेकर दो लाख तक भी देते हैं और वो एक अभी सबसे बड़ा स्रोत है।
हम्म, हम्म, हम्म,
पहले तो पैसे नहीं मिल रहे थे, लेकिन अब मेंटरशिप के थोड़े पैसे भी मिल रहे हैं, तो लोग उसमें भी एक लाख से दो लाख से पाँच लाख फीस देते हैं।
हम्म, हम्म।
और अब तो लोगों ने मुझे इंडिपेंडेंट डायरेक्टर अपनी कंपनी से बनाना शुरू कर दिया है।
इसके अलावा और कुछ भी रेवेन्यू के मॉडल्स हैं आपके पास?
रेवेन्यू मॉडल्स मेरे यही हैं कि हम उनकी स्वेट इक्विटी लेते हैं टेन परसेंट फिफ्टीन परसेंट, तब जब वो बिज़नेस बड़ा हो जाए तो मैं भी उसमें अपना एडवांटेज और वो भी मुझे अपना पार्ट समझे।
आरिफ जी, आप हमारे कार्यक्रम में आए और आपने हमारे दर्शकों को इतनी विशेष जानकारियां दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आभार। अगले कार्यक्रम में आपसे फिर मुलाकात होगी ऐसे ही किसी नए व्यक्तित्व के साथ। तब तक के लिए हमें और हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार, जोहार।
Thank you.